नमस्कार में पंडित नरेंद्र पाध्या लाइव हिंदुस्तान की जोतिशिय कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ सबसे पहले हम लोग 8 अप्टूबर 2022 की ग्रह स्तिती देखते हैं राहु मेश राशी में, मंगल प्रिशव राशी में, सुर्य बुद्ध शुक्र कन्य राशी में, केतु तुला राशी में, शनी वक्री होकर के मका राशी में, चंद्रमा कुम्भ राशी में और वक्री होकर के गुरु मीन राशी में चल रहे हैं, शुक्र नीच के चल रहे है ग्रहों के स्थिति के अधार पे राशियों पे क्या प्रभाव पड़ेगा आये देखते हैं मेश राश मन प्रफलित रहेगा स्वास्थ नरम गरम प्रेम में थोड़ी दूरी संतान पे किसी कारण बस क्रोध हाता रहेगा वेपार आपका सही चलता रहेगा पीली बस उपास ब्रिश्व रशी स्वास्थ अच्छा नहीं दिख रहा है ध्यान दे रक्त चाप पे जादे धान दे रक्त आनियमित या बहुत बढ़ा हुआ नहीं इस बात का ध्यान रख़्ें प्रेम सोहादपूर्ण बना रहेगा प्रेम में एक तार्तम में बना रहेगा, संतान भी आग्या के पालन करेगी, ब्यापार आपका कुशन पूर्वक अच्छे से आगे बढ़ेगा, हरी वस्तु पास रखे स्वास्त में सुधार हो चुका है, प्रेम में थोड़ी दूरी बनी रहेगी, संतान को लेकर के मन परिशान रहेगा, ब्यापार धीरे धीरे चलते रहेगा, काली जी को प्रणाम करते रहे करक राश्य, स्वास्त अभी भी थोड़ा मध्यम दिख रहा है, प्रेम की इस्थिती अस्मंजस वाली है, संतान आज्या का पालन करेगी, ब्यापार में लाब मिलेगा, लाब बस्तु उपास लागे सिंग राश्य, स्वास्त की इस्थिती ठीक है, जीवन साथी का पूरा पूरा सहियोग, आनंद चल रहा है जीवन में, प्रेम और संतान की इस्थिती भी ठीक ठाक है, ब्यापार आपका सही से चल रहा है, शनी देव को प्रड़ाम करते रहे कन्य राश्य, स्वास्त में सुधार हो चुका है, लेकिन मन थोड़ा परिशान चल रहा है, किसी भी कारण बस मन की इस्थिती अच्छी नहीं है, संतान और प्रेम को लेकर के चिंतित हैं, ब्यापार बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है, शनी देव को प्रड़ाम करते रह है, भानाओं में बह के कोई नेड़ा मत लिजेगा, अदर्वाइस नुकसान संभव है, प्रेम और संतान की इस्थिती मध्यम है, ब्यापार आपका चलेगा लेकिन सुचारू रूप से नहीं चलेगा, रुक रुप करके मध्यम गती से, नीली बस दू पास रखके, भूमभानवान की खरदारी में भी प्रोब्लम दिख रही है, ब्यापार आपका सही चलता रहेगा, स्वास्त अच्छा है, प्रेम संतान मध्यम है, पीली बस दू पास रखके, धनुराशी, प्राक्रम रंग लाएगा, किया गया प्रयास सफलता दायक होगा, ब्यापारिक सफलता मिलेगा, स्वास्त पे ध्यान देजिए, प्रेम और संतान की इस्थती अच्छी चलती रहेगी, ब्यापार तो मैं बताया बहुत अच्छा है, नेली बस दू का दान करे, मकराशी, वाणी अन्यमित अन्यंत ना होने पावे, स्वास्त ठीक ठाक है, प्रेम संतान की स्थती अभी मध्यम बनी हुई है, ब्यापार भी आपका सही चलता रहेगा, काली जी को प्रणाम करते रहे, कुम्राशी, ओजस्वी ते जस्वी बने रहेंगे, स्वास्त भी अच्छा दिख रहा है, प्रेम संतान अभी मध्यम है, ब्यापार आपका सही चलता रहेगा, हर आपके ब्यापार आपका सने सने आगे बढ़ेगा शिरुजी का जलाभी शेक करें शुब होगा नमस्कर करें